Very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का YTEducation में। बिहार दरोगा की तैयारी कर रहे हैं उन सभी अभ्यर्थियों के लिए बता देना चाहते हैं कि 26 अप्रैल आपका एग्जामिनेशन डेट है, ध्यान दीजिएगा। और 26 अप्रैल तक आपकी तैयारी कैसी चल रही है, आप लोग खुद से कितना पढ़ रहे हैं, उसका एक निचोड़ शाम को लेकर आते हैं, जहां पे आपको ये मॉक टेस्ट होता है। ये मॉक टेस्ट रोज अगर आप देंगे तो आपके सारे डाउट्स भी क्लियर होंगे। यहाँ पे क्वेश्चन are जितने दिए जा रहे हैं वो सभी के सभी क्वेश्चन are important होंगे आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है दोस्तों, तो ये मॉक टेस्ट रोज अटेंड करें शाम को 8 बजे। कल मैंने वीडियो अपलोड नहीं कर पाया था, कुछ टेक्निकल कारण था, और जिसमें कि 75 क्वेश्चन रोज लेकर आ रहा हूं। आज इस वीडियो में जो कि मॉक टेस्ट नंबर है आपका 19, इसको अटेंड कीजिएगा। 75 में 60 क्रॉस करके देख लाइए यहाँ पे। और टॉपिक वाइज बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि टॉपिक वाइज यहाँ पे मुझे जो है सर पढ़ाइए आप, तो टॉपिक वाइज भी आपके वीडियोस आएंगे बिल्कुल आगे की तरफ। अभी जैसे जैसे एग्जाम के पास आएंगे एक एक करके टॉपिक भी क्लियर कराया जाएगा। चूंकि सिलेबस वाइज ही सारा का सारा मॉक टेस्ट तैयार किया जाता है, तो ये मॉक टेस्ट इंपॉर्टेंट होता है। 75 में 60 कट ऑफ लेकर आइए यहाँ पे इस क्यूज में। चलिए शुरू करते हैं। और इसका PDF आप लोग YTEducation के टेलीग्राम चैनल से जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। टेलीग्राम एक एप्लीकेशन है, उसको डाउनलोड कर लीजिए और वहाँ पर YTEducation को सर्च कर लीजिएगा। दोस्तों सब्सक्राइब कीजिएगा इस बेल आइकन को दबा के, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आप तक जा सके दोस्तों। जी हाँ, और सुबह के 9 बजे ये बिहार कांस्टेबल के रिगार्डिंग मॉक टेस्ट दिया जा रहा है, तो सुबह के 9 बजे हमारे साथ जुड़िए। यहाँ पे ये मॉक टेस्ट आपके लिए ही इंपॉर्टेंट है और रोज लेकर आ रहे हैं सुबह के 9 बजे। चलिए दोस्तों लेकर चलते हैं अब इसके मॉक टेस्ट के सेट नंबर क्वेश्चन नंबर 1 पे। तो पहला क्वेश्चन है, संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई थी? चलिए फटाफट आंसर करते हैं। यहाँ पे जितने भी लोग आंसर देख रहे हैं, यहाँ पे क्वेश्चन देख रहे हैं और आंसर भी करते रहेंगे। तो आंसर कीजिएगा दोस्तों, 24 जनवरी सन 1950 को ये अंतिम बैठक हुई थी और ये 11वां बैठक था। ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन भी बन सकता है, ये 11वां बैठक था। और पहला बैठक कब हुआ था याद है आपको? तो पहला बैठक हुआ था दोस्तों नोट कर लीजिएगा 9 दिसंबर 1946 को। ठीक है, याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछता है अक्सर एग्जाम में। पहला बैठक, अंतिम बैठक हुआ था 24 जनवरी 1950 को। अगला प्रश्न, किस अधिनियम के द्वारा विधान परिषद में वार्षिक बजट पर प्रश्न पूछने की शक्ति प्रदान की है? देखिए विधान परिषद जो है ना बिहार में भी होता है, तो ये क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर 2 का कि किस अधिनियम द्वारा विधान परिषद में वार्षिक बजट पर प्रश्न पूछने की शक्ति प्रदान की गई है? तो 1892। आंसर क्या करेंगे? 1892। नोट कर लीजिएगा दोस्तों, वार्षिक बजट पर विचार विमर्श कर सकते हैं इस एक्ट के तहत। अगला क्वेश्चन है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत, आर्टिकल के बारे में पूछा जा रहा है, अंतर्गत अल्पसंख्यकों को अपनी संस्कृति से संरक्षण तथा अपनी पसंद की शिक्षण संस्थानों की स्थापना और संचालन का प्राधिकार दिया गया है, प्रदान किया गया है। तो अगर आप उत्तर कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे डी, यानी कि आंसर हमारा डी हो जाएगा, आर्टिकल 29 और 30। ठीक है, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम को लघु संविधान कहा जाता है? देखिए लघु संविधान हमारा 41 भी है और 42 भी है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा दोनों को ही। लेकिन हमारा आंसर क्या होगा यहाँ पे, पहले 41वां आया इसलिए आंसर हमारा 41 ही होगा। आंसर बी कर लेंगे जिसका भी उत्तर बी आ रहा है।
अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कि किन मामलों में राज्यसभा और लोकसभा की स्थिति समान होती है। चलिए चार ऑप्शन है, नीचे कमेंट करना है कौन सा आंसर होगा। केवल एक या दो होगा, केवल 1 2 3 होगा, या फिर 1 2 4 होगा, या ये सभी होंगे। तो राज्यसभा और लोकसभा के स्थिति का समान जो है, ये चारों ही इसके जो तथ्य हैं ये बिल्कुल सही है। आंसर हमारा क्या करेंगे, ऑल ऑफ एबव, यानी कि उपरोक्त इनमें सभी, आंसर डी कर लेंगे। अगला प्रश्न दो यहाँ पे देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है। चलिए एक विकल्प दिया गया है यहाँ पे जो कि सही बोला गया है। इकोनॉमिक्स से ये प्रश्न है, थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा आप लोग, कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि ऐसे प्रश्न शायद ही आपको मिल पाए और इसका तैयारी आप लोग कर पा रहे होंगे। यहाँ से हर वो क्वेश्चन, हर वो सेक्शन से क्वेश्चन उठाकर ला रहे हैं हम लोग, ठीक है। आंसर कीजिएगा शेयर बाजार संघ सूची का विषय, आंसर डी कर लेंगे दोस्तों, नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न, निर्वाचन आयोग के बारे में कौन सा कथन असत्य है। असत्य बोले तो झूठा है, यहाँ पे बात बोला गया है, तो आंसर कीजिएगा। निर्वाचन आयोग के बारे में यहाँ बोला गया है यह भारत के प्रधानमंत्री का चुनाव कराता है, गलत बात है, यहाँ पे आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान का अभिरक्षक है। चलिए आंसर करिएगा दोस्तों यहाँ पे जल्दी से। देखिए आपको मैं पहले बता चुका हूं कि भारत के प्रधानमंत्री का चुनाव जो है कौन कराता है, तो राष्ट्रपति कराता है, ठीक है। वो क्वेश्चन इसलिए गलत था, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन भारत का संविधान के अभिरक्षक हैं, तो उच्चतम न्यायालय भारत के संविधान का अभिरक्षक होता है। कौन दोस्तों? उच्चतम न्यायालय। आंसर क्या करेंगे, ए कर लीजिएगा दोस्तों, जिसका भी उत्तर ए आ रहा है बिल्कुल। ये कौन से आर्टिकल के तहत होता है, तो आर्टिकल 124 से लेकर 127 में इसको 147 तक, माफ कीजिएगा 147 तक इसको वर्णित किया गया है, ठीक है। चलिए भाग चौथे में क्वेश्चन नंबर 9, भारतीय संसद के स्थगन प्रस्तावना को लेने का क्या उद्देश्य है, लाने का क्या उद्देश्य है। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 का आंसर कीजिएगा दोस्तों। बिल्कुल, किसी भी अविलंबनीय लोक महत्व मामले पर सदन की चर्चा करने हेतु सदन की कार्रवाई को स्थगित करने का प्रस्ताव, नोट कर लीजिएगा। आंसर हमारा डी हो जाएगा दोस्तों, सार्वजनिक महत्व की निश्चित आवश्यकताएं मुद्दे पर बहस करने के हेतु, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 9 का, it's a D. अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पे कि राज्य वित्त आयोग का गठन संविधान के किस आर्टिकल के संबंधित है। तो देखिए राज्य का वित्त आयोग दोस्तों आंसर करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 10 का 243I के तहत ये संबंधित है, किसके, आर्टिकल 243 के। याद रखिएगा पंचायती राज अधिनियम हुआ था 93 में, ये 73वां संविधान संशोधन था और इसके अंतर्गत संविधान के अनुच्छेद 243 और 1 कह सकते हैं इसको, आई कह रहा हूं मैं, ठीक है। एक में राज्यपाल के द्वारा राज्य वित्त आयोग के गठन करने का प्रावधान रखा गया है, ठीक है। आंसर हमारा क्या होगा, ए हो जाएगा यहाँ पे।
क्वेश्चन नंबर दोस्तों यहाँ पे देखेंगे 11, निम्न में से कौन सा सदिश राशि है। चलिए एक क्वेश्चन आया है साइंस से और आप भी उत्तर कीजिएगा, हर एक टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके बिहार मेंस में, ठीक है, बिहार दरोगा के मेंस में। और जैसे जैसे एग्जाम नज़दीक आएगा लेवल भी बढ़ता जाएगा, इसलिए पुराने वीडियोज़ को आप लोग देखिए, जाके अटेंड करें, ठीक है। वो उसका मैंने प्लेलिस्ट भी बना दिया है, आप लोग चैनल पे जाएंगे तो एक प्लेलिस्ट है हमारा कम्युनिटी के बगल में प्लेलिस्ट देखिएगा, वहाँ पे जाइएगा, बिहार दरोगा का एक अलग सेक्शन बना हुआ है मेंस के लिए, उसमें सारे वीडियोज़ दिए गए हैं। ये 19वां वीडियो है उसका, ठीक है। और बिहार कांस्टेबल के लिए भी अलग से प्लेलिस्ट बना रखा है मैंने। चलिए तो यहाँ पे दोस्तों सदिश राशि कौन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 11 का आंसर कीजिएगा। ए, बल होता है दोस्तों सदिश राशि, ठीक है। बल आघूर्ण होता है, बल इंटू आघूर्ण, यदि एक सदिश राशि है ये, और इसका मात्रक न्यूटन मीटर होता है, ये भी आप याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 12, फ्यूज तार किसका मिश्र धातु है। चलिए फ्यूज तार किसका मिश्र धातु है, आंसर करेंगे दोस्तों सीसा और टीन का, जिसका उत्तर डी आ रहा है, बिल्कुल सही है, आंसर कीजिएगा 13 का। अब 1 हॉर्स पावर, जी हाँ 1 HP बराबर कितना वाट होता है, ये क्वेश्चन मैं बता चुका हूँ पहले भी, जी हाँ बिल्कुल, जिनका भी उत्तर आ रहा है 746 watt is the correct answer, जी हाँ आंसर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न, सभी विद्युत चुंबकीय तरंगे बनी होती हैं, किसकी बनी होती हैं, फटाफट आंसर करेंगे दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देखिए थोड़ा सा वीडियो आने में लेट हो जाएगा क्योंकि समझ रहे हैं नेटवर्क का बहुत ज़्यादा इशू है यहाँ पे। तो सभी विद्युत चुंबकीय तरंगे बनी होती हैं दोस्तों, आंसर करेंगे फोटोन के, आंसर क्या होगा, it's a C is the correct answer. अगला प्रश्न है कि माध्यम का ताप बढ़ाने पर ध्वनि की चाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो माध्यम का ताप बढ़ाने पर उसकी ध्वनि का चाल बढ़ जाएगा और वायु में प्रति 1 डिग्री सेल्सियस ताप बढ़ने पर ध्वनि की चाल 0.61 मीटर पर सेकंड बढ़ जाती है। आंसर हमारा ए होगा, बढ़ जाएगा, आंसर ए हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखेंगे, यदि दो समतल दर्पण 45 डिग्री कोण पर झुके हों तो उनके बीच की रखी गई वस्तु कितनी प्रतिबिंब बनेगी। चलिए आंसर कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए यदि डिग्री पूछें तो 360 का पूरा डिग्री होता है राउंड, अगर देखा जाए तो एक सर्कल, ठीक है। तो सम संख्याएं कितनी होगी, 360 अपॉन थीटा, जो भी थीटा होगा। तो यहाँ पे आंसर आपको करना है दोस्तों, थीटा निकालेंगे तो 7 आएगा, D is the correct answer, 7 प्रतिबिंब बनता है इसका, ठीक है। चलिए ये आपका दर्पण वाले चैप्टर से है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि किस रंग का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। चलिए आंसर करेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 17 का, बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर कीजिएगा दोस्तों, किस रंग का अपवर्तनांक जो है सबसे अधिक होता है, तो बैगनी is the correct answer, C is the correct answer. अगला प्रश्न देखेंगे कि वनस्पति तेल से वनस्पति घी किस विधि के द्वारा निकाला जाता है। घी के बारे में बात हो रहा है, ये थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा। घी से तेल बनना और तेल से घी को बनाना, ये अलग अलग प्रक्रियाएं हैं। यहाँ पे प्रक्रिया जो हो रही है दोस्तों हाइड्रोजनीकरण हो रहा है, नोट कर लीजिएगा, आंसर आपका ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अमोनिया गैस बनाने के लिए हैबर विधि किस उत्प्रेरक का प्रयोग होता है।
बिल्कुल, चलिए आंसर करेंगे दोस्तों। यहाँ पे अमोनिया गैस बनाने की हैबर विधि में हम लोग लोहे का चूर्ण का उपयोग करते हैं। आंसर हमारा ए हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 20, निम्नलिखित में से कौन सा कांच का प्रयोग धूप चश्मों में लेंस बनाने में किया जाता है? चलिए अगर आप लोग क्यूज अटेंड कर रहे हैं तो एक बार शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों में भी और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा आंसर करते करते। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर कीजिएगा दोस्तों। निम्न में से कौन सा कांच का प्रयोग धूप चश्मों की लेंस बनाने में होता है? तो आंसर कीजिएगा दोस्तों क्रोक्स कांच का हम लोग यूज करते हैं। आंसर बी हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे। अगला प्रश्न देखेंगे। देखिए सुमेलन करना है यहाँ पे, थोड़ा सा आप लोग को सुमेलित करते हैं यहाँ पे मिलकर, ठीक है। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस को हम लोग मैच करेंगे। ये इसका सूत्र है दोस्तों, ये एक मिनट, ये इसका सूत्र है CaSO4 ½ H2O। Gypsum का सूत्र क्या है? तो CaSO4 2H2O। और अगर धोबन सोडा की बात करें, धोबन सोडा जो है दोस्तों याद रखिएगा N2CO3 10H2O और हाइपो तो ये हो जाएगा आपका 5H2O, N2SO S2O3 5H2O। ये सुमेलन हुआ, तो सुमेलन आपका जो है बी करेक्ट है, यहाँ पे आंसर बी कर लेंगे। अगला प्रश्न देखेंगे, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? चलिए क्वेश्चन नंबर 22, नाभिकीय संलयन, बहुत बार बता चुका हूं, ये आंसर सी होगा दोस्तों। फलों का मधुर स्वाद किसके कारण होता है? चलिए ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और आ सकता है एग्जाम में। जी हाँ, आंसर अगर आपका फ्रक्टोज आ रहा है, fructose, fructose is the correct answer. क्या है आंसर यहाँ पे? ए, फ्रक्टोज होगा आंसर दोस्तों, नोट कर लीजिएगा। चलिए आंसर कीजिएगा ए। 24 का आंसर कीजिएगा, मानव शरीर का कौन सा अंग अंतःस्रावी तथा बाह्यस्रावी ग्रंथि के कार्य एक साथ करती है? तो मानव शरीर का अग्नाशय जो है दोस्तों वो अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी ग्रंथि एक साथ कार्य करती है, अग्नाशय, बी हो जाएगा हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर 25 दोस्तों, वृक्क प्रति मिनट औसतन कितना रक्त निष्पादन करता है? तो वृक्क प्रति मिनट औसतन 125 मिलीलीटर अर्थात 180 लीटर प्रतिदिन रक्त निष्पादन कर सकता है। आंसर क्या होगा? बी हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 26, कार्बोहाइड्रेट में कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात क्या होता है? ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, आप बताइएगा। यहाँ पे 1:2:1 होता है दोस्तों, बिल्कुल नोट कर लीजिएगा, कार्बन, हाइड्रोजन और ये ऑक्सीजन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, सुमेलन करना है, फिर से सुमेलित करते हैं। चलिए सुमेलन करिएगा दोस्तों, यहाँ पे विटामिन ए को सुमेलन करते हैं दोस्तों, जी हाँ, हरी सब्जियों में हमें मिलता है। विटामिन डी को सुमेलन कीजिए दोस्तों, यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे सुमेलन करेंगे हम मछली के यकृत तेल से। और विटामिन ई जो हमें मिलता है दोस्तों ये अंकुरित अनाज से, और विटामिन के जो है आंत के उत्पन्न से, ठीक है। चलिए तो ये हमारा मिश्रण हो गया, यहाँ पे आंसर क्या होगा? ए हो जाएगा आंसर यहाँ पे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, जीवाणु की खोज किसने किया?
आंसर कीजिएगा दोस्तों, जीवाणु का खोज किसने किया? तो ल्यूवेन हॉक ने किया था। आंसर सी हो जाएगा, जिसका भी उत्तर सी आ रहा है बिल्कुल सही है। निम्न में से किस यौगिक का प्रयोग कृत्रिम वर्षा के लिए किया जाता है? 29 का आंसर कर दीजिएगा दोस्तों, AGL के लिए। जी हाँ, नोट कर लीजिएगा दोस्तों, AGL कृत्रिम वर्षा करा सकती है। और अगर दोस्तों यहाँ पे अगर पूछ दे कि जो मतदान स्याही होता है उसका सूत्र क्या होता है, तो AgNO3 होता है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है 30, प्राकृतिक रबड़ को कठोर बनाने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? क्वेश्चन नंबर 30 का आंसर करिएगा दोस्तों यहाँ पे ए, प्राकृतिक रबड़ में कठोर बनाने के लिए कार्बन का उपयोग करते हैं, आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 31, सहायक संधि करने वाला प्रथम भारतीय कौन था? सहायक संधि करने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा दोस्तों जल्दी से आप लोग। बिल्कुल हैदराबाद था सहायक संधि करने वाला प्रथम भारतीय राज्य, एक्चुअली माफ कीजिएगा यहाँ पे मैंने व्यक्ति बोल दिया, प्रथम भारतीय राज्य कौन था यहाँ पे ये पूछा गया है, राज्य छोड़ दिया गया यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर कीजिएगा it's C, Hyderabad is the correct answer. अगला प्रश्न है कि अपने विरोधियों के विरुद्ध किसने लौह एवं रक्त की नीति का पालन किया? 32 का आंसर कीजिएगा बलवन का, ठीक है, आंसर हमारा डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 33, बहिष्कृत भारत नामक पुस्तक का प्रकाशन किसने किया? चलिए क्वेश्चन नंबर 33 का आंसर कीजिएगा B R Ambedkar is the correct answer, जिनका भी उत्तर सी आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सल्तनत काल में अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह था? चलिए ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में भी। तो देवल जो है दोस्तों ये है आपका आंसर डी। जी हाँ, आंसर क्या करेंगे डी, अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाहों में से एक था उस समय। एहोल अभिलेख की रचना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? एहोल, ये क्वेश्चन पूछा है बीपीएससी में आपका 2008 में, ठीक है। आंसर कीजिएगा दोस्तों Ravi Kirti is the correct answer, answer हमारा बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक के लेखक कौन है? ये भी क्वेश्चन पूछा गया है बीपीएसएससी में, यानी कि बिहार दरोगा में ही। इंडिया विंस फ्रीडम के पुस्तक के लेखक है अब्दुल कलाम आजाद, आंसर सी हो जाएगा दोस्तों। अगला प्रश्न है यहाँ पे, मोपला विद्रोह के मुख्य नेता कौन है? चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों, कौन थे? तो ये अली मुशलियर थे, आंसर हमारा सी हो जाएगा दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं क्वेश्चन नंबर 38, तुजुके बाबरी का फारसी अनुवाद किसने कराया था? चलिए ये क्वेश्चन तो मैं बहुत बार बता चुका हूं, आप लोग आंसर कीजिएगा जल्दी से। बिल्कुल आपका उत्तर आ रहा अगर अब्दुल रहीम खान खाना, तो answer C is the correct answer. अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस शासक ने वता पी कोंकड़ो की उपाधि धारण की थी? चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों 39 का नरसिंह वर्मन प्रथम ने किया था, जिनका भी उत्तर डी आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 40, देखिए आप लोग आंसर करते हैं के साथ साथ वीडियो को एक बार शेयर कर दीजिएगा और अपना दोस्तों को भी जोड़ने की कोशिश कीजिएगा, तो शायद यहाँ हम लोगों को और मोटिवेशन मिलता है ताकि आपके लिए रोज़ ऐसे वीडियोज़ लाकर दे सकें। इसलिए प्लीज़ एक लाइक और शेयर बनता है यहाँ पे। रंजीत सिंह एवं किस अंग्रेज अधिकारी के मध्य 1809 ईस्वी में अमृतसर की संधि हुई थी? आंसर जिसका भी उत्तर आ रहा Metcalfe is the correct answer, D is the correct answer. जिनका उत्तर डी आ रहा है बिल्कुल सही कर रहे हैं। और लास्ट में आप लोग कमेंट कर जरूर करेंगे कि कितने उत्तर सही उत्तर कितने गलत किए हैं आप लोगों ने, ठीक है। एक कॉपी कलम लेकर बैठा करें, कम से कम टिक करते रहें और क्रॉस करते रहें कितने सही उत्तर और गलत हो रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा ब्रिगेड आज़ाद हिंद फौज का हिस्सा नहीं था? तो पटेल ब्रिगेड दो ये आज़ाद हिंद फौज का हिस्सा नहीं था दोस्तों। आंसर क्या करेंगे? बी। अगला प्रश्न है कि गीत गोविंद के रचयिता जयदेव किस शासक के दरबारी कवि थे? चलिए आंसर करिएगा लक्ष्मण सेन के। नोट कर लीजिएगा, जिसका भी उत्तर डी आ रहा बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 43, किस गुप्त शासक के शासनकाल के दौरान पहली बार हुणों का आगमन हुआ था? तो हुणों का आगमन हुआ था दोस्तों स्कंद गुप्त के समय। आंसर क्या करेंगे? डी हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 44, निम्नलिखित में से सुमिलित नहीं है, नहीं बोला गया है, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन पे आप लोग भी और आंसर सही से मैच कीजिएगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखेंगे 44, सही सुमेलन नहीं है, तो देखिए the leader Gopal Krishna Gokhale को कहा गया है, जो कि यहाँ पे सुमेलन सही नहीं है दोस्तों, ठीक है। नोट कर लेंगे आप लोग, क्या आंसर होगा? डी हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि किस व्यक्ति ने के नेतृत्व में वर्ष 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की गई? क्वेश्चन नंबर 45 का आंसर कर दीजिएगा चंद्रशेखर आजाद। चलिए बिल्कुल उत्तर सही कीजिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46, अंग्रेज द्वारा प्रथम फैक्ट्री कहाँ स्थापित की गई थी? ये क्वेश्चन भी बता चुका हूँ। सबसे पहली फैक्ट्री अंग्रेजों के द्वारा सूरत में स्थापित की गई थी। आंसर हमारा बी हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 47, सिकंदर की सेना ने किस नदी के तट पर पहुंचकर आगे बढ़ने से इनकार कर दिया? तो सिकंदर की सेना ने व्यास नदी के पास पहुंचे और आगे बढ़ने से उन्होंने अब इनकार कर दिया था। आंसर हमारा डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेंगे कि केंद्रीय बजट में पूंजीगत प्राप्तियों के अंतर्गत निम्न में से कौन नहीं है शामिल इसमें? बिल्कुल आंसर ए हो जाएगा, निवेश शामिल नहीं होता है केंद्रीय बजट में। क्वेश्चन नंबर 49, आबिद हुसैन समिति का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? देखिए तो क्वेश्चन जो पैटर्न है ना वो आपको समिति से भी पढ़ेगा बनेगा यहाँ पे, क्योंकि आप लोगों को वो सारी समितियों के बारे में पढ़ना, जितनी भी कमेटी बनती है हर साल के बजट में वो भी पढ़ना होगा। तो कम से कम आप लोगों को जितनी भी घटना चक्र होती है ना वो एटलीस्ट आप लोगों को एक बुकलेट आता है, मैं बता दूंगा उसका नाम है ना, वो बुकलेट आप लोग परचेज करके पढ़ लीजिए। घटना चक्र पूरे साल का जो भी बजट हर साल बजट में बताए भी जाते हैं कुछ समितियों के बारे में, उसको भी पढ़ना है। आरबीआई के कुछ नॉर्म्स होते हैं उसको भी पढ़ना है, वो सारे भी क्वेश्चन यहाँ पे बनते हैं एग्जाम में। ठीक, 49 का आंसर कीजिएगा दोस्तों लघु उद्योग, जिसका भी उत्तर ए आ रहा है आबिद हुसैन समिति का संबंध किससे है? तो आंसर ए है लघु उद्योग से। क्वेश्चन नंबर 50, भारतीय अर्थव्यवस्था का कौन सा क्षेत्र जीडीपी में सबसे अधिक योगदान करता है? देखिए तो जीडीपी क्या है, इकोनॉमिक्स क्षेत्र से जुड़ा हुआ चीज़ है, है ना। तो ये सारे क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं ऐसे इसी टाइप के, इसी पैटर्न पे। तो तृतीय क्षेत्र, आंसर क्या करेंगे? It's a सी। ठीक है, चलिए आंसर हमारा सी हो जाएगा। निम्न में से कौन सा एक प्रत्यक्ष कर है? इकोनॉमिक्स का ही क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर कीजिएगा दोस्तों। यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं और चारों को बताना है कि कौन कौन सा है। तो 1 2 3 4 ये चारों ही प्रत्यक्ष कर में आते हैं। आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे। चलिए आंसर कीजिएगा डी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे जुड़वा घाटा कहा जाता है? तो राजकोषीय घाटा तथा चालू खाता घाटा को हम लोग जुड़वा घाटा कहते हैं। आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। अगला प्रश्न, वित्त मंत्रालय का कौन कौन सा विभाग आर्थिक समीक्षा जारी करता है? बिल्कुल आंसर क्या करेंगे दोस्तों यहाँ पे 53 का it's a सी, आर्थिक कार्य विभाग। आंसर हमारा सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 54, पृथ्वी अपने कक्ष तल से कितने अंश का कोण बनाती है? क्वेश्चन नंबर 53 का आंसर कीजिएगा दोस्तों, it's a C, 66.1/2 degree, यानी कि 66.5 डिग्री। ठीक है, चलिए याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 55, प्राकृतिक एवं मानव निर्मित दोनों रूपों को दर्शाने वाले बड़े पैमाने पर मानचित्र को क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर 55 का आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे विषय संबंधी मानचित्र। आंसर हमारा ए हो जाएगा दोस्तों, नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि संसार का सबसे अधिक आर्द्र महाद्वीप कौन सा है? चलिए ये क्वेश्चन आया हुआ एग्जाम में भी पूछ सकता है दोस्तों, आंसर जल्दी से करिएगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 56 का, संसार का सबसे आर्द्र महाद्वीप है दोस्तों दक्षिण अमेरिका। आंसर हमारा डी हो जाएगा यहाँ पे। अगला प्रश्न है कि एक ही समय में कंपन करने वाले स्थानों को जोड़ने वाली रेखाएं की श्रृंखला क्या कहलाती है? 57 का आंसर कर दीजिएगा, it's C. क्या कहलाती है? भूकंपन रेखाएं। आंसर हमारा 58 का कीजिएगा। वह मिट्टी जो कि वर्षा के कारण जहां निछालन की ओर प्रवृत्त क्या है कहलाती है, वो क्या कहलाती है दोस्तों? तो आंसर करेंगे यहाँ पे आंसर कीजिएगा लेटराइट मिट्टी। ठीक है, आंसर क्या कर लेंगे दोस्तों? लेटराइट मिट्टी। आंसर हमारा हो जाएगा C is the correct answer. अगला प्रश्न है कि घटती उत्पादनशीलता के क्रम में पारिस्थितिकी तंत्र निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? 59 का आंसर कर दीजिएगा दोस्तों, सागर, मैगमे, क्षीण, घास का मैदान। आंसर हमारा सी हो जाएगा दोस्तों, नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 60, लोहा एवं इस्पात उद्योग निम्नलिखित में से किस स्थान पर जर्मन तकनीक सहयोग से लगाया गया था? तो आंसर कीजिएगा it's a सी। जी हाँ, Rourkela is the correct answer, जिनका उत्तर सी आ रहा है, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है कि पश्चिम यूरोप का तापमान बढ़ने से कौन सी धारा उत्तरदायी होती है? क्वेश्चन नंबर 61 का आंसर कीजिएगा दोस्तों, गल्फ स्ट्रीम। जी हाँ, जिसका भी उत्तर बी आ रहा है, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न, विश्व की सबसे ऊंची चोटी किस प्रकार के पर्वतों में पाई जाती है? 62 का आंसर कर दीजिएगा दोस्तों। बिल्कुल यहाँ पे नवीन मोड़दार पर्वत, आंसर हमारा बी हो जाएगा, नोट कर लेंगे यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 63, दशत ए लूट मरुस्थल कहाँ पर स्थित है? दशत ए लूट है ईरान में, जिसका भी उत्तर आ रहा है A is the correct answer. अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से देशों में कौन सा अंतर महाद्वीपीय है? आंसर कीजिएगा 64 का, निम्नलिखित देशों में से कौन अंतरम महाद्वीपीय है? तो जॉर्जिया, जिनका भी उत्तर आ रहा C is the correct answer. 65, विश्व की सबसे बड़ा स्थलरुद्ध देश, विश्व का सबसे बड़ा स्थलरुद्ध देश कजाकिस्तान, नोट कर लीजिएगा, जिसका भी उत्तर बी आ रहा है, बिल्कुल सही है यहाँ पे। 66, भारत वन स्थिति वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार 3 सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले राज्य आरोही क्रम में, जल्दी से आंसर करेंगे। बिल्कुल मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश और Chhattisgarh is the correct answer. Note कर लीजिएगा, ये तीनों एक ही क्रम में है 2019 के एक रिपोर्ट के मुताबिक। वन के जहाँ पे सबसे ज़्यादा वन है उनके अनुसार पहले मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा वन है, अरुणाचल प्रदेश, और अब छत्तीसगढ़ आ गया है। छत्तीसगढ़ दूसरे पर था, अब तीसरे पर आ चुका है। क्वेश्चन नंबर 67, टुंड्रा एवं शीत प्रधान क्षेत्रों में वनस्पति को क्या कहते हैं? बिल्कुल क्रायोफाइट कहते हैं। आंसर जिसका भी उत्तर डी आ रहा है, बिल्कुल नोट कर लेंगे आप लोग यहाँ पे। 68, कलोल तेल क्षेत्र किस राज्य में है? कलोल बता दें आपको कि ये गुजरात का क्षेत्र है, नोट कर लीजिएगा दोस्तों, आंसर सी हो जाएगा, जिनका भी उत्तर आ रहा है C, Gujarat is the correct answer. अगला प्रश्न है, बिहार में कौन सा राष्ट्रीय जलमार्ग गुजरता है? तो देखिए बिहार स्पेशल है ये क्वेश्चन, आंसर कीजिएगा दोस्तों। राष्ट्रीय जलमार्ग, जी हाँ, RW1 जिसे हम लोग कहते हैं, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? 1, ये हो जाएगा उत्तर। दोस्तों संता और अस्थानीय, चलिए आंसर कीजिएगा। संता अना स्थानीय हवाएं कहाँ चलती हैं? तो ये चलती है दोस्तों it's C California, answer C हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 71, गंगा के दक्षिण भाग के मैदान में पुरानी जलोढ़ मृदा यानी कि मिट्टी को निम्नलिखित में से किस नाम से पुकारते हैं? 71 का आंसर कर दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे आपको आंसर करना होगा 71 का। जी हाँ, नोट कर लेंगे दोस्तों, it's a सी करैल कवाल मृदा। गंगा के दक्षिण मैदान में मुख्यतः 3 प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, ताल, पुराई जलोढ़ और रंग, जिसका भूरा होता है, और ये जिसको हम लोग कैवाल कहते हैं, ठीक है। तो कवाल, कैरल कैवाल कहते हैं इसको। आंसर सी कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे, जिसका उत्तर सी आ रहा है, बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 72, वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? ये क्वेश्चन बता चुका हूँ। वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है दोस्तों पोर्ट ब्लेयर पे, जिसका उत्तर सी आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है। ब्राजील के कहवा के बागों को क्या कहते हैं? यानी कि कॉफ़ी का जो बागान होता है उसको हम लोग कहते हैं फेजेंडा। आंसर जिसका भी उत्तर ए आ रहा है, बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं। अगला प्रश्न है कि पर्यावरणीय निश्चितवाद के प्रतिपादक कौन थे? आंसर कीजिएगा दोस्तों, it's a जिसका भी उत्तर आ रहा है आप देखिए कमेंट करते रहिएगा हर क्वेश्चन का। कार्ल रिटर, नोट कर लीजिएगा, आंसर हमारा ए हो जाएगा। प्रश्न संख्या 75, प्रकाश द्वारा पौधे में किस विटामिन का निर्माण होता है? तो ये होता है दोस्तों विटामिन ए का। नोट कर लीजिएगा, जिसका उत्तर ए आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं। तो दोस्तों आज के इस पूरे 75 क्वेश्चन में आप लोगों ने कितने उत्तर सही किए ये हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे आप लोग, ताकि आप लोग की भी तैयारी कैसी चल रही है और इसके रिगार्डिंग और कैसे वीडियोज़ लेकर आएँ वो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें भी बताएं, सुझाव दें। यहाँ पे उस तरह के वीडियोज़ भी लेकर आएंगे, क्योंकि क्या होता है थ्योरेटिकल क्लास बहुत कम लोग देखते हैं, इसलिए थ्योरी के ऊपर तो वीडियो बनाना यहाँ पे मतलब किसी को पसंद नहीं है, मतलब देखना वैसी क्लास। क्यूज़ बहुत ज़रूरी है, देखिए ये इसलिए बहुत लोग देखते भी हैं यहाँ पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप लोग खुद से स्टडी कीजिए, सेल्फ स्टडी कीजिए और घर बैठे तैयारी कीजिए, कहीं कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, हर वो चीज़ आपके पास पहुँचाएंगे अपने चैनल्स के माध्यम से। तो आज के लिए इतना ही था, हमारे साथ आप बने रहें। अगले वीडियो में मिलते हैं सुबह के 9 बजे, जो कि आपका बिहार कांस्टेबल से रिलेटेड होगा, और एक वीडियो दूंगा मैं अभी आपको नोटिफिकेशन से रिलेटेड, जो कि 10 बजे तक अपलोड कर दिया जाएगा आप तक, तो उस वीडियो को भी जरूर देख लीजिएगा, जो कि वैकेंसी से रिलेटेड है। बिहार में ASI का एक नया वैकेंसी आया हुआ है 133 पदों के लिए। धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।